आप सभी को नमस्कार, मैं sumitnagar आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, हमने जो एक सीरीज चला रखी है मैथ्स और reasoning को प्रत्येक चैप्टर को 10 मिनट में कंप्लीट करना है, मास्टर वीडियो के नाम से प्ले लिस्ट आपको मिलेगी। तो दोस्तों इसी कड़ी में हमारा नेक्स्ट चैप्टर है जिसका नाम है वेन आरेख, और इस चैप्टर को हम सभी टाइप्स जितने भी आप इसमें बनते हैं वेन आरेख में, और जो भी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन, हम उन सभी को इसमें कराएंगे सिर्फ 10 मिनट में। और सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है, सभी साथियों से रिक्वेस्ट है कि भाई प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। तो दोस्तों चलते हैं भाई हम अपने पहले टाइप की तरफ। तो पहला टाइप है हमारा किताब पेज वाक्य, किताब पेज और वाक्य। तो दोस्तों हमारा जो है भाई, अगर हम किसी किताब को तैयार करते हैं तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, वाक्य। और वाक्य लिखने के बाद क्या कंप्लीट होता है दोस्तों, पेज। पेज कंप्लीट होगा। और बहुत सारे पेज कंप्लीट होने के बाद एक क्या बनाते हैं, आपकी एक किताब बनाते हैं। तो दोस्तों पहले हमारा वाक्य है और फिर हमारा भाई क्या होगा दोस्तों, पेज, और फिर हमारी जो है किताब कंप्लीट होगी। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर है। आप सभी कमेंट करना कि आपने कितने क्वेश्चन का आंसर दिया है। आरपीएफ में आया क्वेश्चन है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन, काला गोरा आदमी, काला काला गोरा आदमी, तो भाई काला है, गोरा है और आदमी है। तो दोस्तों आप सभी एक चीज समझिए कि कोई भी आदमी ऐसा तो नहीं है कि एक ही आदमी हो और वो काला भी हो गोरा भी हो, ऐसा तो नहीं होगा। या तो वो काला होगा या गोरा होगा। तो कोई ऐसा तो नहीं सोच रहा अपने माइंड में कि काला भी है और गोरा भी एक ही हो सकता है। आप इन चीज़ों को नेगेटिव मत सोचिए, हमें पता है कि भी आप कहाँ पे सोच सकते हैं, तो ठीक है चले सोचते रहिए। लेकिन काला गोरा, काला गोरा और आदमी, तो भाई काला भी आदमी, गोरा भी आदमी, सॉरी काला आदमी और गोरा आदमी, और दोनों किसके अंडर में आएंगे दोस्तों, दोनों क्या है, आदमी होंगे, काला भी गोरा भी और आदमी भी। तो दोस्तों इसका ग्राफ ऐसे बनेगा, बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर है, बी ऑप्शन। महिला खिलाड़ी गायक, महिला खिलाड़ी गायक, यूपी पुलिस में आया क्वेश्चन है, यूपी पुलिस में आया हुआ क्वेश्चन है। आप बताइए कि महिला खिलाड़ी गायक, तो दोस्तों महिला, ये होगी महिला, कुछ महिलाएं खिलाड़ी है। तो दोस्तों आप एक चीज याद रखिए, सभी सभी जैसे मान लीजिए ये महिला और ये खिलाड़ी, तो एक चीज याद रखिए कि जो कोई कुछ महिलाएं हमारी क्या है, खिलाड़ी है, और खिलाड़ी के साथ साथ कुछ महिलाएं हो सकता है गायक भी हो। तो हम कह देंगे कि भाई कुछ हमारी जो है खिलाड़ी के साथ साथ हमारी कुछ क्या है, गायक भी हो सकती है। तो इसका हम जो डायग्राम ऐसे बनाएंगे, ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर है, ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर है। चीता।
चीता घोड़ा, चीता घोड़ा जानवर। तो जल्दी से बताइए भाई, आप अपने माइंड में जल्दी से सेट कर लीजिए क्या आंसर है। ssc में आया क्वेश्चन है, चीता घोड़ा जानवर। तो भाई दोनों ही जानवर है, चीता भी एक अलग जानवर है, चीता की प्रजाति अलग है और चीता और घोड़ा की प्रजाति अलग है, लेकिन दोनों किसके अंदर आते हैं साथियों? जानवर के अंदर आते हैं। तो बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, अध्यापक डॉक्टर इंजीनियर, डॉक्टर अध्यापक, सॉरी अध्यापक डॉक्टर इंजीनियर, तीनों क्या है भाई? तीनों का काम अलग अलग है, तीनों का प्रोफेशन अलग है साथियों। तो भाई क्या होगा? अध्यापक स्कूल में पढ़ाएगा, डॉक्टर बीमारी का इलाज करेगा और अध्यापक और डॉक्टर बीमारी का इलाज करेगा, अध्यापक स्कूल में पढ़ाएगा और इंजीनियर जो है भाई अपने अपने कार्य इन दोनों से अलग कार्य करेगा, चाहे वो किसी रोड को बनवाएगा, चाहे कोई भी टेक्निकल अलग कार्य करेगा। तो तीनों का डायग्राम ऐसे बनेगा क्योंकि तीनों का कार्य दोस्तों अलग है। तो देखते हैं सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर है सी ऑप्शन। टाइप टू की तरफ आते हैं, यूपीएसआई में आया क्वेश्चन है, टाइप टू यूपीएसआई में आया क्वेश्चन है, आप इसका आंसर देंगे सभी दिए गए आरेख में। त्रिभुज से चिकित्सक को, त्रिभुज से चिकित्सक और वृत्त से खिलाड़ी को, और ये आयत होता है आपका जिसकी आमने सामने की भुजाएं, जिसकी आमने सामने की जो भाई भुजाएं बराबर होती है उसको हम क्या कहते हैं? आयत। आयत को क्या कह रहा है? कलाकार। तो क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन देखते हैं, ऐसे चिकित्सक की संख्या कितनी है, ऐसे ऐसे चिकित्सक की संख्या कितनी है जो खिलाड़ी और कलाकार को निरूपित करते हैं, मतलब खिलाड़ी और कलाकार को निरूपित करते हैं। तो आप देखिए ऐसे चिकित्सक की संख्या कितनी है, चिकित्सक ये रहे अपने साथियों, चिकित्सक ये है, और पूछ रहा है कि भाई ऐसे चिकित्सकों की संख्या कितनी है जो खिलाड़ी और कलाकार दोनों को निरूपित करते हैं। मतलब ऐसा कौन सा आपको अंक दिखाई दे रहा है इनमें कि जो तीनों ग्रा तीनों फिगर में है, जो ट्रायंगल, त्रिभुज और सर्किल और आयत में भी है। तो आप देखिए ध्यान से, तो हमें तो भैया पांच ऐसा दिखाई दे रहा है कि जो इस सर्किल के अंदर भी आ रहा है, इस ट्रायंगल के अंदर भी आ रहा है और आपके आयत के अंदर भी आ रहा है। बाकी अगर आप किसी को देखेंगे तो सब ऐसे अंक है जो सिर्फ दो, जो सिर्फ दो चित्र के अंदर आ रहे हैं, दो फिगर के अंदर आपको दिखाई दे रहे हैं साथियों। तो क्या होगा इसका आंसर? पांच, डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे कलाकारों की संख्या कितनी है जो केवल खिलाड़ी को निरूपित करते हैं? आपको ये भाई एच डब्ल्यू के लिए मैं इस क्वेश्चन को छोड़ रहा हूं, आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है, कमेंट में आंसर दीजिए, कमेंट में आंसर इसका दे दिए और यहां से आप देख सकते हैं इसका आंसर दीजिए, सभी कमेंट करेंगे, सभी इसका आंसर दे देंगे। और टाइप थ्री Delhi Police में आया क्वेश्चन है, टाइप थ्री का क्वेश्चन है। देखते हैं भाई क्या है। उन लोगों की संख्या ज्ञात कीजिए जो केवल एक भाषा बोलते हैं। दोस्तों अगर आप UPP पुलिस, रेलवे, ssc या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां reasoning आती है, इन सीरीज से क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। प्रैक्टिस करने के लिए ये सीरीज आपके लिए सबसे बेस्ट है, सबसे कारगर साबित होगी, जिसको आप सिर्फ दो तीन घंटे में पूरी reasoning को, प्रत्येक चैप्टर को आप, आप अच्छे से आप फिनिश कर सकते हैं। और जिस चैप्टर में आपको डाउट है आप सीधा प्ले लिस्ट में जाइए और प्रत्येक चैप्टर को आप कर सकते हैं। तो साथियों अगर क्लास अच्छी लग रही है लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो उन लोगों की संख्या ज्ञात कीजिए जो केवल एक भाषा बोलते हैं। तो भाई ये अंग्रेजी बोलने वाले है, ये हिंदी और ये तमिल। तो देखिए एल जो है, एल जो है हिंदी और अंग्रेजी बोलता है, ऐसे ही ओ भी कहीं ना कहीं दो चीज, दो, दो उसके अंदर आ रहा है, दो सर्किल के अंदर, एन तीनों के अंदर है, एम जो है ये भी दो भाषा बोल रहा है, लेकिन आई और जे और के सिर्फ जो है ऐसे हैं, आई जे के सिर्फ ऐसे हैं दोस्तों जो सिर्फ एक ही भाषा बोलते हैं। जे सिर्फ हिंदी बोलता है, तमिल के बोलता है और आई जो है अंग्रेजी बोलता है। तो ये तो बहुत टैलेंटेड है आई, तो भाई अंग्रेजी में बात कर रहा है। क्वेश्चन है, दिया गया आरेख उन छात्रों को दर्शाता है जो क्रिकेट, फुटबॉल और कबड्डी खेलते हैं। जो क्रिकेट, फुटबॉल और कबड्डी खेलते हैं, आरपीएफ सब इंस्पेक्टर में आया क्वेश्चन है। उन दिया गया आरेख उन छात्रों को दर्शाता है जो क्रिकेट, कबड्डी और फुटबॉल खेलते हैं। तो भाई क्या है इसका आंसर, सभी बताएंगे इसका आंसर क्या है। तो जो उन जो दर्श जो क्रिकेट, फुटबॉल और कबड्डी खेलते हैं, तीनों खेल खेलने वाला कौन सा है दोस्तों? ए नहीं, बिल्कुल नहीं है। बी, बी सिर्फ कबड्डी और फुटबॉल खेल रहा है। ई भी आपका क्रिकेट, क्रिकेट और कबड्डी खेल रहा है। तो साथियों डी ऐसा है जो कि तीनों खेल खेल रहा है। उन आरेख की संख्या छात्रों को दर्शाई जो क्रिकेट, फुटबॉल और कबड्डी खेलते हैं। तो डी छात्र ऐसे हैं, डी छात्र ऐसा है जो कि तीनों ग्रुप, तीनों फिगर के अंदर है साथियों, तीनों फिगर के अंदर है और ये तीनों खेल खेलता है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आंसर है, डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का आंसर है। और वेन आरेख में इससे अलावा आप सिर्फ प्रैक्टिस करिए और आपको इस टाइप से अलावा आपको कोई भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। मैं नेक्स्ट देखता हूं क्या नेक्स्ट आगे कुछ है, कुछ भी नहीं है छात्रों, इससे अलग टाइप नहीं है। चार टाइप के क्वेश्चन मैंने आपको कराए, इसी टाइप के एग्जाम में पूछता है और इस टाइप से आगे कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। सिर्फ आप बार बार प्रैक्टिस करिए, अच्छे से शॉर्ट्स क्लास के नोट्स के आप नोट्स बनाइए और इस मास्टर वीडियो को जब भी आपका दिल करे और जब भी आपको लगे कि मेरा चैप्टर वीक है, आप मास्टर वीडियो को देखिए, आपको बहुत कॉन्फिडेंस मिलेगा। तो दोस्तों फिर से आप सभी से रिक्वेस्ट है कि लाइक जरूर कर देना और वीडियो से जो देख, वीडियो को देखने के लिए सभी को thank you, नमस्कार।